A Beautiful Mind ये एक सची बायग्रिफिकल कहानी है ये कहानी है जॉन नैश की और ये कहानी शुरू होती है World War II के खत्मोने के दो साल बाद क्योंकि 2 सेप्टेंबर सन 1945 को World War II खत्मों गया था और अब वक्त है 1947 का और इस वक्त में ये दिखाया जाता है कि जॉन नैश जो की एक स्कॉलर है उनका प्रिस्टन युनिवर्सिटी में एड्मिशन होता है कॉलिज के पहले दिन उसकी मुलाकात एक ग्रुप से होती है जो सब के सब मैट्स और साइन्स के स्टूडेंट्स है यहाँ पर उसकी मुलाकात मार्टिन हैंसन से भी होती है जो की नैश की तरह ही एक स्कॉलर है नैश उसे बोलता है कि मैंने तुम्हारे दोनों प्रिप्रिंट्स पढ़ें जो की तुमने एक नाजी साइफर्स के ओपर लिखाता और दूसरा नॉन लिनियर एक्वेशन के ओपर और मुझे यकीन है इन दोनों में से ही कोई भी इनोवेटिव आइडिया नहीं है दरसल जॉन नैश के मन में जो भी होता है वो बोल दियता है वो कभी भी दिल से नहीं सोचता वो हमेशना दिमाग से सोचता है और वो ऋ सुप्रीमली इन्टैलिजेंट होता है इसके साथ-साथ उसका नेचर शाही भी होता है उसकी अपनी एक अलग दुनिया है जिस दुनिया में वो अकेला रहता है अब नैश अपने रूम में जाता है और जब वो रूम में जाता है तो वहाँ पर एक और स्टूडेंट आता है ये लिटरेचर का स्टूडेंट है इसका नाम होता है चार्ल्स हर्मन चार्ल्स हर्मन का नेचर जॉन नैश से बिलकुल विपरीध होता है हाला कि नैश शुरू में उससे अच्छे से बात नहीं करता लेकिन बात में ये दोनों बात करते हैं और जॉन नैश चार्ल्स को बताता है कि सब अपनी थीसिस जमा कर चुके हैं लेकिन मैंने अभी तक नहीं की क्योंकि मैं किसी ओरिजिनल आइडिया पर काम करना चाहता हूं इसके साथ-साथ जोन नैश कभी भी क्लास में नहीं जाता उसका कहना है कि क्लास में टाne वेस्ट होता है हम वही चीज़ पढ़ते हैं जो पहले से लिखी जा चुकी है लेकिन जोन नैश कुछ ऐसा करना चाता है जो पहले दुनिया में कभी भी भी ना हुआ उसके सबी साथी जॉन को साइको समझतें क्योंकि उसका दिमाग सबसे अलग होता है वो बहुत बलंट और अपने काम में बहुत इन्वॉल्ड होता है उसे नहीं पता चलता कि उसके आसपास क्या हो रहा है वो सिर्फ वही करता है जो उसे जिन्दगी में करना होता है नेश बहुत ब्लंड होता है और वो कभी भी किसी की काम को एप्रिशेट नहीं करता क्योंकि किसी का भी आइडिया उसे उरिजिनल नहीं लगता अब जब जब जॉन नेश को मार्टिन ये बात बोलता है तो इस सो परिशान हो जाता है और वो दो दिन तक लगातार लाइब्र पर आइडिया को जो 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 उसके मन में आता है वो उसे विंडो के ग्लास पर नोट डाउन कर लेता है जान कहता है कि मेरे दिमाग में ये तीन आइडिया जिसमें शायद मैं थीसिस लिख सकता हूं एक जिसमें लोग रगभी यानि की टच फुटबॉल खेल रहे होते हैं दूसरा जिसमें बहुत सारे कबूतर दाने के लिए लड़ रहे होते हैं और तीसरा जिसमें एक लेड़ी एक आदमी को चीज़ कर रही है क्योंकि उसने उसका पर्स चोरी कर लिया है दरसल वो इनके बिहवियर के ऊपर ठीसिस लिखना चाता है और ये सच में एक औरिजनल होते हैं और यहां पर एक लड़की होती है जो जॉन नैश को देख रही होती है जॉन नैश की दोस्त उसे बोलते की जा वो तुमें देख रही है जॉन नैश उस लड़की के पास जाता है वो लड़की जॉन नैश को बोलते की शायद तुम मेरे ले एक ड्रिंक खरिना चा और इस बात से उन लड़की गुस्सा होकर उसे थपड मार कर वहां से निकल जाती है अब अगले दिन जॉन नैश के लेक्चरर उसे बोलते हैं कि तुम्हें अपनी थीसिस को जमा करवाना चाहिए क्योंकि सब ने अपनी थीसिस जमा करवा दी है लेकिन अभी तक जॉन नैश को कोई भी ओरिजिनल आइडिया नहीं मिला अब उसी राप को जब वो अपनी दोस्तों के साथ बार में बैठा होता है तो वहां पर लड़कियों का एक ग्रूप आता है जिसमें एक लड़की बहुत ही सुन्दर होती है और ये सब के सब उसकी और अट्रैक्ट हो जाते है सब उसे अप्रोच करना चाहते है हैंसन बोलता है कि तुम्हें एड़न स्मिथ क्यों बात याद होगी दरसल उनकी एक थेरी होती है जिसमें ये बताया जाता है कि यानि कि सब अपने अपने ले काम करेंगे यानि मिल चुका होता है जॉन कहता है कि एडम स्मिथ को रिविजन करने की जरुरत थी अगर हम सब उस लड़की के लिए जाते हैं तो हम एक दूसरे का रास्ता रोकेंगे और इसमें ऐसा भी हो सकता है कि हम में से कोई भी उसे ना पाए और इसके बाद जब हम उसकी दोस्तों को अप्रोच करेंगे तो वो भी हमें रिजेक्ट कर देंगी क्योंकि जिन्दगी में कोई भी सेकिंड आप्शन नहीं बनना चाता क्या हो कि अगर हम उस सुन्दर लड़की की तरफ ना जाएं तो रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं लेकिन रिजल्ट इससे भी बहतर तब आ सकते हैं जब हम वही करें जो सब के लिए बहतर हो और हमारी लिए बहतर हो और इस तरह से जॉन नैश को गवर्निंग डाइनमिक थेरी का आइडिया आता है और अगले दिन जब वो अपने सीनियर अपने प्रोफिसर के पास इस आइडिया को ले जाता है तो वो इससे बहुत खुश होते हैं क्योंकि ये एक ओरिजिनल आइडिया होता है और साथी साथ ये एडम स्मित की 150 साल पुरानी थेरी को पूरी तरह से नकार देता है उसके प्रोफिसर उसे बोलते हैं कि इस ब्रेक्ट्रू के ले तुमें कहीं भी एडमिशन मिल सकता है और तुम जाओगे वीलर लैब्स लेकिन वहाँ पर तुमें दो और साथी लेकर जाने होगे जो की एक टीम की तरह तुमारे साथ काम करेंगे और ये नैश की जिन्दगी का एक बहुत बड़ा दिन होता है और उसकी इस अचीवमेंट से उसका जो रूमेट होता है जिसका नाम होता है चार्ल्स हर्मन वो बहुत खुश होता है लेकिन चार्ल्स हर्वन कभी भी उसके दोस्तों के सामने नहीं आता वो हमेशा उससे अकेले में ही मिलता है अब 5 साल बीच जाते हैं और 5 साल बाद उसे दा पेंटगॉन में बुलाय जाता है ये वक्त होता है सन 1953 का दरसल यहाँ पर उसे एक encrypted code को decode करने के लिए बुलाय होता है जिसे जौन नैश अपने दिमाग में ही सॉल्व कर देता है और वहाँ पर जितने भी लोग होते हों सब की सब हैरान हो जाते है क्योंकि encrypted codes को messages को decode करना इतना असान नहीं होता encrypted message उसे कहते हैं जब हम किसी और form में किसी दूसरे इंसान या organization को message भीशते हैं और ये message बहुत खूफिया होते हैं ऐसा जौन नैश ने पहले भी दो बार इनके लिए किया होता है यही पर जौन नैश को एक आदमी भी दिखता है जो उस पर नज़र रखता है जौन को समझने आता कि वो आदमी कौन है अब जौन यहाँ पर MIT के students को भी पढ़ाता है इस काम से वो बहुत एक dissatisfied होता है क्योंकि वो जिन्दगी में कुछ बढ़ा करना चाता है कुछ अलग करना चाता है और साथी साथ उसे एक class लेना और दूसरू का class attend करना यह सब time waste लगता है क्योंकि अपने college के दिनों में भी वो class attend नहीं करता था बलकि वो एक innovative नया idea ढूनने की कोशिश करता था और वो यही दूसरे लोगों के लिए भी चाता है अब class के बाद उससे वही आदमी मिलने के लिए आता है जो उसे उस जगा दिखाता जिस जगा पर उसने encrypted code के message को decode किया था वो आदमी उसके पास आता है वो कहता है मेरा नाम William है और मैं ministry of defense department से हूँ मुझे तुमारे जैसे आदमी की तराश थी तुम बहुत talented हो और मैं चाहता हूँ कि तुम हमारे साथ एक project पर काम करो तुम हमारे लिए magazine और newspaper में जो Soviet के छुपेवे messages होते हैं उसे decode करो कि वो कब कहां अमेरिका पर हमला करने वाले है ये बहुत जिम्मेदारी का काम है और John इस काम को accept कर लेता है वो दिन रात इसी काम में लग जाता है वो magazine से और newspaper से Soviet के छुपेवे messages को ढूनने की कोशिश करता है और जब भी उसे कोई message मिलता है तो उसे उस message को एक envelope के अंदर बंद करके एक बंगलो के बाहर जो box होता है उसमें डालना होता है और John अपने काम में पूरी मेहनत कर रहा होता उसे कुछ भी नहीं दिख रहा होता लेकिन इस काम को करने के दौरान John की दिल में बहुत डर पैदा हो जाता है क्योंकि जब भी वो message को एक envelope के अंदर डाल कर उस बंगलो के भार वाले box में डालने जाता है तो उसे लगता है कि उसका कोई पीछा कर रहा है और ये सोवियत की एजेंट्स है इसी ज़िए उसके दिल में डर होता है वो दिन पर अपने घर पर रहता है और साथ ही साथ John Nash अपनी एक student जिसका नाम Elysia होता है उसके करीब आजाता है और ये दोनों एक दूसरे को आप प्यार करते है एक दिन John Nash अपनी पुरानी युनिवरसिटी में जाता है यानि कि प्रिस्टन युनिवरसिटी में और जब वो एक पेड़ की नीचे बैठ कर काम कर रहा होता है तब ही वहाँ पर एक बच्ची आती है वो उसे पूछती कि आप क्या कर रहे हैं मिस्टर जॉन जॉन नेश बूलता है कि तुम मुझे कैसे जानती हो वो कहते है कि तुम मेरे अंकल के रूमेट थे और तब ही वहाँ पर जॉन नेश का वो पुराना रूमेट आ जाता है जिसका नाम चाल्स होता है जो प्रिस्टन यूनिवर्सिटी में उसका कभी रूमेट था जॉन अपने रूमेट चाल्स को बताता है कि मैं एक लड़की को डेट कर रहा हूँ जिसका नाम एलिसिया है क्या मुझे उससे शादी के बारे में पूछना चाहिए चाल्स उसे इस चीज के लिए प्रुसाहिद करता है वो कहता है तुम्हें ऐसा करना चाहिए और जॉन नैश एलिसिया के पास जाता है और वो उससे शादी के बारे में पूसता है एलिसिया भी जॉन को प्यार करते है उसके पसंद करती है इसलिए हो हाँ कह देती है और इसके बाद जा नैश की और अलेशिया की शादी हो जाती है धीरे धीरे वक average हुख पीता है और अब वक्त आता है सद उन्निस सो प्रवणर और आज भी mount नैश पार्चर के olvy crying काम करता है और एक दिन जब वो लेटर को लेटर बॉक्स में डाल कर बहार आता है तब ही वहाँ पर पार्चर अपनी गाड़ी से आ जाता है कुछ लोग इनका पीछा कर रहे होते जो इनके ओपर गोलिया भी चलाते लेकिन किसी तरह से बच जाते और अगले दिन जॉन नैश विलियम पार्चर से मिलता है और वो कहता है कि मैं इस काम को छोड़ना चाता हूँ क्योंकि मेरी पतनी प्रेगनेंट है विलियम पार्चर बोलता है कि मैंने तुमें पहले भी समझा है था और अब तुम इस काम को नहीं छोड़ सकते। क्योंकि रेशियन को पता है कि तुम हमारे ले काम करते हैं और अगर तुमने काम छोड़ा, तो मैं तुमारे ले काम करना छोड़这是 काूदाइगा। यानि कि तुम्हारी सुरक्षा करना छोड़ूँगा। अब जॉन नैश के दिल में दिमाग में बहुत जादा डर बैट जाता है और उसके डर का असर उसके स्टूडेंट्स भी देख सकते हैं साथी साथ उसकी पतनी को भी ऐसा लगता है कि कुछ न कुछ उसकी जिन्दगी में चल रहा है जिसके बारे में वो से कुछ भी नहीं बताना चाता है अब एक दिन जॉन नैश को हावड उनिवोसिटी में गेस्ट लेक्चर देने के लिए बुलाये जाता है और जब वहाँ पर लेक्चर देने के लिए जाता है तो वहाँ पर उसका पुराना रूमेड भी मिलता है जिसका नाम चार्ल्स हर्मन है उसके साथ उसकी बांजी भी होती है उन दोनों को देखकर जॉन नैश बहुत खुश होता है और इसके बांज लेक्चर देने कले जाता है और जब वह लेक्चर दे रहा होता है तब ही उसे वहाँ पर कुछ आदमी देखते हैं और उससे लगता है कि वह सूवियत के जासूस है जॉन नैश वहाँ से भा ताबिक जॉन नैश को दिमागी कोई प्राबलम है। जॉन नैश यहाँ पर अपने रूमेट को जो की उसका दोस्त है जिसका नाम चार्ल्स हर्मन है। उसे भी देखता है और उसे लगता है कि वो भी सोवियत के साथ मिला हुआ है। और वो अपने दोस्त चार्ल्स हर्मन के उपर चिलाना शुरू कर देता है। वो कहता है कि तुम रश्यन के साथ मिले हुआ। डॉक्टरों से बताता है कि तुम्हारे और मेरे अलावा इस कमरे में कोई भी नहीं है। लेकिन वो उनकी बातों पर विश्वास नहीं करता। जॉन को लगता है कि ये मुझसे जूट बोल रहे हैं। इसके बाद जॉन की पतनी यहां पर आती है। और डॉक्टरों से बताते हैं कि शायद जॉन को कोई दिमागी प्रॉब्लम है। और ये प्रॉब्लम उसे उस वक्से है जब ये ग्रैजुएशन कर रहा था। क्यूंकि उसके इसाब से उसका कोई रूम मेट जिसका नाम है चार्ल्स हर्मन। जबकि ग्रैजुएशन की दिनों में इनका कोई भी रूम मेट नहीं था। इनकी इमेजिनरी फ्रेंड्स हैं। इन्हें हलूशनेशन होते हैं। जॉन की पतनी ऐलीसिया कहती है कि ये क्या बखवास है। इन्होंने मुझे अपने दोस्ट चार्ल्स हर्मन के बारे में कई बार बताया है जो कि युनिवसिटी में इनका रूम मेट था। डॉक्टर उसे पुछते क्या तुम कभी उससे मिली हो। क्या तुमने उससे कभी फोन पर बात की है। क्या तुमने कभी उसका फोटो देखा है। मैंने प्रिस्टन युनिव पार्चर जिसके साथ मिलकर ये रशियन्स के खिलाफ एक प्रोचेक्ट कर रहे हैं और इतना ही नहीं जॉन मुझे भी एक रशियन एजेंट समझता है तुम्हे क्या लगता है कि मैं एक रशियन एजेंट हूँ जॉन की पत्नी के अंदर वो सारे लेटर्स डालता था और उसे वो सारे लेटर्स मिल जाते क्योंकि उस्टाब वहीं पर होती हैं और इसकी बार वो जॉन से मिलने के लिए जाती है जॉन अपनी पत्नी को कहता है कि मैं इस बारे में तुम्हें काफी समय से बताने की कोशिश कर रहा था लेकिन मैं नहीं बता पाया दरसल मैं गवर्मेंट के साथ मिलकर एक खूफिया प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हूँ जो कि रश्यन की खिलाफ है और अब उन्हें मेरे बारे में सब कुछ पता है तुम्हारी जान खत्रे में तुम्हें विल्यम पार्जर नाम के आदमें से मिलना होगा जॉन की पतनी एलिसिया बोलती है कि विल्यम पार्जर नाम का इस दुन्या में कोई भी आदमें नहीं है और जो तुम्हें लगता है कि तुम गवर्मेंट के साथ मिلकर रुशियnez के खिलाव कोई प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे, वो सब जूट है, और जो भी लेटर्स तुमने लेटर बॉक्स के अंदर डाले थे, वो आस तक मैं थे, और वो उसे वो सारे लेटर्स दिखाती है जो वो उस लेटर बॉक्स के अंदर से लाए थी जहां पर जॉन नैश उन लेटर्स को डालता था वो कहते हैं कि इन लेटर्स को आस तक खोला भी नहीं गिया वो से बताती है कि तुम बिमार हो जो कुछ है तुमारे माइनड में है ये असली दुनिया नहीं है लेकिन जॉन नैश अपनी पत्नी की बात पर विश्वास नहीं करता और वहां से उठकर चला जाता है दरसल जॉन नैश को स्केजोफीनिया नाम की दिमागी बिमारी होती है जिसके बारे में उसे नहीं पता होता लेकिन उसके हाथ में ऐसा कुछ भी नहीं होता इसके बाद डॉक्टर्स उसे एक शौक थेरपी से गुजारते ही और ये बहुत ही हार्ट ट्रीटमेंट होता जो कई हपतों तक चलता है और इस ट्रीटमेंट के पूरा होने के बाद उसे रिडीज कर दिया जाता है साथी उसे कुछ टेबलेट्स भी दी जाती है जिने जौन नैश को रेगुलर खाना है अब जौन नैश अपनी पत्नी और अपने बच्चे के साथ है दरसल जौन नैश को एक दिमागी बिमारी हो गई थी जो आज भी कहीं न कहीं उसके साथ है जिसमें उसने कई imaginary friends बना लिये थी सबसे पहला friend उसका वो होता है जो hostel में उसके साथ उसका roommate होता है जिसका नाम Charles Herman है दरसल इस नाम का कोई इनसान होता है नहीं ये उसका imaginary friend होता है और इसलिए कभी भी college में घर में या कहीं भी Herman से कोई भी नहीं मिला होता इसके बाद उसका दूसरा imaginary इनसान वो होता है जो कि चार्ल्स हर्मन की भांजी है जिससे चौन नैश कहीं बार मिल चुका है और वो उसे अच्छे से जानता है और तीसरा उसका imaginary friend है विलियम पार्चर जिसके साथ मिलकर वो सोवियत के खिलाफ एक खूफिया प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था लेकिन ये सारे के सारे किरदार जूटे थे ये उसकी दिमाग की उपस थी और अब जब वो गोलिया खाता उसका treatment हो चुका है तो उसे इन में से कोई भी नहीं देखता लेकिन जॉन नेश ये गोलिया खारा होता है वो गोलिया उसकी बाड़ी को बहुत सुस्ट कर देती है और इस वज़े से उसकी पतनी के साथ उसका physical relationship पी पूरी तरह से खत्म हो जाता है उसकी पतनी जॉन की हालत देकर बहुत परिशान होती है और जॉन धीरे धीरे इन कोलियों को खाना छोड़ देता है और एक रात को वो देखता है कि उसकी खिड़के के भार एक आदमी भाग रहा है जॉन नैश उसका पीछा करता है और पीछा करते करते हो घर से बाहर निकल जाता है और तब ही वहाँ पर वो देखता है कि विल्यम पार्चर कुछ लोगों के साथ वहाँ पर होता है वो विल्यम पार्चर को कहता है कि तुम रियल नहीं हो विल्यम पार्चर कहता है कि मैं रियल हूँ और वो उसे वहाँ पर एक रूम दिखाता है वो कहता है तुम्हें आगे का काम यहां से करना होगा और विल्यम पार्चर जॉन को यह विश्वास दिला देता है कि डॉक्टर ने तुमसे जूट गाए और असलियत यही है जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ और इसके बाद एक बार फिर से जॉन नैश विल्लियम पार्चल के साथ मिलकर काम करना शुरू कर देता है इसके बारे में उसकी पत्नी को कुछ भी नहीं बता होता लेकिन एक दिन उसकी पत्नी उसकमरे तक पहुच जाती है जहां से जॉन नैश काम करता है जो उनके घर के पास ही होता है और वो देखते हैं कि वहाँ पर उसी तरह से पेपर्स की और मैगजीन्स की कटिंग होती है जिस तरह से जॉन नैश के आफिस में थी और वो समझ जाती है कि जॉन नैश एक बार फिर से अपने दिमाग को कंट्रोल नहीं कर पारा यानि कि उसे एक बार फिर से विश्वास हो गया कि उसकी इमेजिनरी फ्रेंड्स हैं वो असली है एलिसिया भागते वे घर जाती है क्योंकि घर पर जो उसका बच्चा है वो जॉन के पास है और जब उचाती है तो वो देखती है कि जॉन ने बाट टब में पानी चलाया हुआ है और उसकी अंदर उसका बच्चा है लेकिन इससे पहले की बच्चा ढूबता एलिसिया उसे उठा लेती है तबी वहाँ पर जौन नैश पी आ जाता है वो कहता है कि यहाँ पर चार्ल्स हर्मन था जो हमारे बच्चे का ध्यान रख ला था चार्ल्स हर्मन यानि उसका कॉलेज के वक्त का रूम में जो कि सिर्फ उसकी इमेजिनेशन है एलिसिया बोलते कि चार्ल्स हर्मन नाम का कोई भी इंसान इस दुनिया में एक्जिस्ट करता है नहीं है और वो नीचे जाकर टेलिफोन उठाती है और वो डॉक्टर रोसन को कॉल करना चाहती क्योंकि डॉक्टर रोसन ने ही उसका इलाज किया होता है अब वहाँ पर जॉन नैश को विल्यम पार्चर दिखना शुरू हो जाता है और वो कहता है कि तुम्हें अपनी पत्नी को रोकना होगा नहीं तो फिर से तुम्हें हॉस्पिटल ले जाए जाएगा और विल्यम पार्चर अपनी गन निकाल कर उसकी पत्नी को मारने के ले जाता है जो कि सिर्फ जॉन नैश को दिख रहा होता है और वो अपनी पत्नी को बचाने के लिए उसे धका देता है और एलिसिया इस बात से गुसा होकर अपने बच्चे को लेकर गाड़ी में बैट जाती है विल्यम पार्चर बोलता है कि तुम्हें उसे रोखना होगा तुम्हें से मारना होगा और तब ही वहाँ पर चार्ल्स हर्मन भी आ जाता है वो कहता है कि विल्यम पार्चर जो भी कह रहा है तुम्हें करना होगा और तब ही वो बच्ची जिसका नाम मरसी है जो कि चार्ल्स हर्मन की भांजी है वो उसका हाथ पकड़ लेती है और इसके बाद जॉन नैश का दिमाग घुमना शुरू हो जाता है उसे बहुत सारी चीजे रिकॉल होती है और वो अपनी पत्नी की गारी के सामने खड़ा हो जाता है वो कहता है कि तुमने सही कहा था मरसी रियल नहीं हो सकती क्योंकि वो कभी भी बड़ी नहीं होती दरसल जॉन नैश मरसी को कई सालों से देख रहा होता है तब से ना उसकी उम्र ना कद ना शरीर बढ़ा होता और इस बास जो समझ जाता है कि डॉक्टर सही कह रहे है मेरी पतनी सही कह रही है और ये जितने भी लोग मुझे देखते है ये सिर्फ मेरी एक imagination है इसके बाद उससे डॉक्टर मिलने के लिए आदे और वो उससे पूसते कि तुम अभी भी उन सब को देख सकते हो जॉन कहता है कि हाँ मैं उन सब को देख सकता हूँ धरसल जॉन उन सब को देख रहा होता है लेकिन उसे ये भी पता है कि ये सब मेरी imagination है वो जॉन से पूसते कि तुमने दवा खाना क्यों छोड़ दिया जॉन कहता है क्योंकि मैं अपना काम नहीं कर पारा था और साथी साथ अपने बच्चे का और अपनी पत्नी का भी ध्यान नहीं रख पारा था इसलिए मैंने दवा खाना छोड़ दिया डॉक्टर कहते हैं कि तुम्हें दवा खाने पड़ेगी नहीं तो तुम्हारी बिमारी और भी वर्स्ट हो सकती है इसके बाद डॉक्टर वहाँ से चले जाते हैं और डॉक्टर के जाने के बाद जॉन अपनी पत्नी से कहता है कि मैं इस बिमारी से खुदी डील करना चाहता हूँ और उसकी पत्नी भी इस बात के लिए मान जाती है इसके बाद जॉन नैश एक बार फिर से प्रिस्टन यूनिवर्सिटी जाता है जहां पर उसका पुराना दोस्ट जो की उसका एक वक्त में कॉम्पिटीटर भी होता है जिसका नाम हैंसन है जो जॉन नैश की तरह ही एक स्कॉलर है वो अब मैथमेटिशियन डिपार्टमेंट का हैड है और वो जॉन को वहाँ पर लाइब्रेरी में अपना काम करने की पर्मिशन दे देता है लेकिन अभी भी जॉन के लिए अपनी बीमारी से लड़ना इतना असान नहीं होता क्योंकि उसे अपनी इमेजिनरी फ्रेंड विलियम पार्चर और चार्ल्स हर्मन दिख रहे होते जो उसे उसके रास्ते से डाइवर्ट करने की कोशिश करते जॉन नैश उनसे लड़ता है वो कहता है तुम रियल नहीं हो ये सब के सब उसे फोर्सफली इमोशनली ब्लैक मिल करने की कोशिश करते हैं लेकिन जॉन उनकी बातों पर विश्वास नहीं करता और वो अपनी रिसर्च को आगे जारी रगता है कॉलेज के बच्चे भी उसका मजाग उडाते हैं लेकिन अब जॉन किसी बात की भी ज्यादा परवा नहीं करता दीरे दीरे वक्त आता है और ये वक्त आता है सन 1978 का हाला कि जॉन को आज भी उसके इमेजिनरी फ्रेंड्स देखते हैं यानि कि आज भी उसकी बिमारी जॉन की त्यों है लेकिन उस बिमारी के साथ उसने नॉर्मल इंसानों की तरह जीना सीख लिया है और अब वो पहले की तरह कॉलेज में दुबारा पढ़ाना भी शुरू कर देता है ये देखकर उसकी पतनी को बहुत खुशी होती है देरे देरे वक्त पीता है और ये वक्त आता है सन 1994 का जहां पर जॉन के पास एक आदमी आता है और ये आदमी जॉन को बताता है कि आपको सरकार नोबल प्राइस देना चाहती है वो उसे कैफेटेरिया में ले जाता है और वहाँ पर जितने भी बड़े बड़े प्रोफेसर्स होते हैं सब के सब जॉन को अपना पैन देते हैं ये एक बहुत बड़ा सम्मान होता है और इसके बाद जॉन ने जो गेम थियरी पर रिसर्च की होती है उसके लिए उसे नोबल प्राइस दिया जाता है लेकिन जॉन कहता है कि ये नोबल प्राइस मैं अपनी पतनी को डेडिकेट करता हूँ अगर एलिसिया मेरी जीवन में नहीं होती तो मैं कभी भी यहां तक नहीं पहुंसता मुझे प्राइस कभी नहीं मिलता जो की सच भी होता है अगर जॉन ने अपनी हिम्मत हार ली होती वो दवाईयों का गुलाम बन जाता अपनी इच्छा शक्ती को काबू में नहीं कर पाता तो आज वो किसी हॉस्पिटल में होता वो जिन्दा होकर भी जिन्दा ना लेता लेकिन जॉन नेश ने अपने हालातों से लड़ाई की वो जिन्दगी में आगे बढ़ा और उसने कुछ ऐसा कर दिखाया जो नॉर्मल दिमाग के इनसान भी कभी नहीं कर पाते जॉन नेश की थेरी का गलोब ट्रेड नेगोशिएशन्स नेशनल लेबर रिलेशन्स और इवोलुशनरी बायलजी पर बहुत गहरा परभाव पड़ा तो ये थी नोबल प्राइज विनर जॉन नेश की जिन्दगी की सच्ची कहानी उमीद करते हैं कि ये कहानी आपको जरूर पसंद आई होगी